सेतान युशू के परिक्ष्याव खईयूरे युशू के ती या पवित्र डुपकी लगावते बाद तुरंतल बादले पवित्र आत्माय आई मनग्या जयते युशू आईया चालीस देंग चालीस गायरे ही आई समय आई बरते खईया और सेतान युशू के पाह पीते पाप हागई खाने आय के पर खईया पहलो सेतान युशू चिने अगर नंग परमेशर के पयाव चीही ते अई डुंगला के लग्या पनाऊ बे तब नंग जा शैक्कुरियो पर येश्व सेतान ना परमेश्वर के वचनाओ या अई लिखोते रहां जिऊं तो रेवखानी मन्च के के वळल लग गया के जरूरी हाँ आही रिये पर अई हर आई बतकाओ के जरूरी ही रे जो परमेश्वर आईला ची नहीं रे जब सेताने यिसु मंदीर के जिक उच्चो तूको यह जाते आई अई चीने अगर नंग परमेश्वर के पयाव चीहीं ते अई कुमादी धी फाटो ओडे अंग खानी की लिखो तर्या हुआ परमेश्वर नंग याके खानी सर्ग के दूतावला आदेश बेर्यू की यिसु अई हाँ खाई जो सेताने आई गही खानी सिया आई के बजाए आई चीने परमेश्वर हड़ डाची नंग परभू पान परमेश्वर के परिक्ष्व को ताख खाई आना फिर सेताने आई संसार के जम्मा राजला चीहम्टे आई अई चीहम्टे की वाईला गही सक्ती वालो लफाए और वाईला गही रुपईया वालो लफाए आई यिसु चीने ना नंग अई से हंग बईने अगर नंग गुटना एगे टे क्योतना परणाम खई यिसु जवाब जिवे ए सेतान ना पाहे दिगे परमेशवर के वजनाओ के वाई मन चला के आदे साव बवसीरे केवल पान के परभू परमेशवर के भक्ती उखही नी परमेशवर के रूप या केवल आई के आदर सम्मान खही नी यिसु सेतान के परिक्ष्या दी हार हां मन्या अई कारणे सेतान आई के पाहे दी उक्का तब सर्ग के दूता उला पीते यिसु के सेवाव गई भंगे सी मती अध्याई 4.1.11 मर्कुस 1.12.13 लुका 4.1.13 दी डा बाइबल के कहानियो